आज मंगला चली गई, मेरा घर सूना हो गया। ठीक उसी तरह जैसे बच्चों के उड़ जाने के बाद पक्षी का घोंसला सूना हो जाता है। चिड़ियां बच्चे तो पालती हैं, सर्दी गर्मी और बरसात हर मौसम में बच्चे के लिए दाना पानी इकट्ठा करती हैं, तिल तिल कर अपने को मिटाती और बच्चे को बनाती हैं। बच्चों के पर फूटते हैं, वे बच्चों की उन्नति में खुश होती हैं, उन्हें उड़ना सिखाती हैं। परंतु ज्यों ही डैने मजबूत होते हैं, बच्चे मां का सहारा छोड़कर घोंसले से कुछ दूर तक अकेले भी उड़ते हैं, इस डाल से उस डाल पर, इस पेड़ से उस पेड़ पर, और इस प्रकार एक दिन उड़ते उड़ते बच्चे उड़ जाते हैं। कहाँ? कौन बताए? सूने घोंसले में चिड़ियां कैसे रहे? घोंसले के एक एक तिनके में बच्चों की याद समाई रहती है, जो एक दिन चिड़ियों को घोंसला छोड़ देने के लिए मजबूर कर देती है। और चिड़ियां, बेचारी चिड़ियां अपने बच्चों को ढूंढने के लिए खुद भी किसी ओर उड़ जाती हैं। रह जाता है सूना प्राणहीन घोंसला। उसे बच्चों के साथ साथ चिड़िया की भी याद आती है और प्रतीक्षा करते करते कभी किसी हवा के झोंके से समझौता कर तिनके तिनके अलग होकर अलग अलग दिशा में घोंसला भी अपनी चिड़िया और अपने बच्चों की खोज में उड़ जाता है। न जाने कब से यह क्रम चल रहा है और अनंत काल तक चलता रहेगा। सब चिड़ियों के बच्चे उड़ जाएंगे और सब चिड़ियां उन्हें खोजने के लिए उनके बाद घोंसला सूना करके उड़ जाया करेंगी। पर बेटी को विदा करके मां क्या करे? वह तो बेटी के साथ ससुराल नहीं जा सकती और न घर ही छोड़ सकती है। जिस घर को एक एक चीज में मंगला की याद समाई है, एक एक फूल पत्ती में वह दिखती है, उसी घर में आज मंगला नहीं, मैं हूं। और फिर मंगला जैसी लड़की अनेक बार मेरे मुंह से निकला है। ईश्वर हर एक मां बाप को मंगला जैसी लड़की दे। वह तो केवल मेरी लड़की न थी, मेरी सब कुछ यही थी। मेरी माँ, मेरी गुरु, मेरी मित्र और इसके बाद भी मेरी बच्ची। आज भी वह उतनी ही बच्ची है, परंतु उसके साथ साथ ज्ञान और शिक्षा के ऊंचे स्तर पर पहुंचकर भी अभिमान उसे छू नहीं पाया है। वह अपनी परीक्षा के दिनों में भी अक्सर घर का सभी काम करने के बाद पढ़ने बैठती थी। और आज मेरी मंगला चली गई है। ईश्वर उसे खुश रखे, मुझे ऐसा लगता है। और बार बार मन में एक तूफान सा उठता है कि यह जो मंगला का बिछोह मुझे इतना खल रहा है, तो क्यों? इस बिछोह का सृजन तो मैंने अपने ही हाथों से किया है। मंगला तो विवाह की इच्छुक न थी। वह बार बार मुझसे यही कहती रही, अपनी गोद से तुम मुझे अलग न करो अम्मा, तुमने मुझे पढ़ा लिखाकर इतनी बड़ी बनाया है, तुमने अभी तक मेरे लिए कष्ट उठाया है, अब अपनी सेवा करने का अवसर दो।
और मैं मंगला के विवाह के लिए बड़ी उत्सुक थी। अपनी बेटी को योग्य साथी के साथ विवाह करके निश्चिंत होना चाहती थी। उस दिन जब बीए का रिजल्ट निकला और मंगला पास हो गई, अच्छे डिवीजन और अच्छे नंबरों के साथ, तो मुझे कितनी प्रसन्नता हुई उस दिन। मंगला एक मजदूरनी की बेटी, खुद भी अपनी मां के साथ मजदूरनी की तरह काम करने में कभी संकोच न करती थी, फर्स्ट डिवीजन लेकर पास हुई। मैंने उसी खुशी में एक दिन मंगला से कहा, बेटी अब तुम बीए पास हो गई, अब मैं तुम्हारी शादी तय करना चाहती हूं। कोई योग्य साथी तुम्हारे लिए खोज सकी तो मैं बिल्कुल निश्चिंत हो जाऊं। संतान के प्रति मां बाप की जो जिम्मेदारी होती है वह पूरी हो जाए। उस दिन मंगला ने इस बात को मजाक समझा, किंतु इस चर्चा को गंभीर होते देखकर वह मुझसे बोली, अम्मा तुम मेरे विवाह की चिंता मत करो, मैं विवाह नहीं करना चाहती। यह तो जरूरी नहीं है कि सभी लड़कियां शादी करें। मैं तो तुम्हारे ही साथ रह के तुम्हारी सेवा करना चाहती हूं। अभी तक तुमने कष्ट उठाया है, अब मैं तुम्हारे लिए कुछ करूंगी, तुम्हें आराम से रखूंगी। जब मैं कुछ करने धरने के लायक हुई तब मैं विवाह करके कहीं चली जाना नहीं चाहती। एक मां अपने बच्चे से इससे अधिक क्या चाहती है? सच, मेरा मातृत्व सफल हो गया। मैं एक योग्य संतान की मां हूं, इससे मुझे बड़ा संतोष मिला। इस बेटी से अलग होकर मुझसे भी न रहा जाएगा, यह मैं जानती थी, पर इसी बीच सुदर्शन से भी कई बार मिल चुकी थी। सच तो यह है कि मैं सुदर्शन को भी अच्छी तरह समझने लगी थी। सुदर्शन मेरी मंगला के लिए जितना अच्छा साथी बन सकेगा, उतना अच्छा लड़का शायद ही मैं कहीं खोज सकूं। इसीलिए मैं चाहती थी मंगला यह विवाह स्वीकार कर ले। मैंने मंगला से कहा, बेटी मेरा विश्वास है कि शादी तो तुम्हें करनी चाहिए। मैं सदा जीती न रहूंगी और तुम्हें तब एक साथी का अभाव खटकेगा। और सच तो ये है बेटी कि मैं तुम्हें जहां ब्याहने जा रही हूं वहां तुम पर कोई बंधन न रहेगा। तुम जब चाहोगी तब मेरे पास आ सकोगी। यहां रहना या ससुराल जाना तुम्हारी इच्छा पर रहेगा। बेटी ने लापरवाही से हंसकर जवाब दिया था, यह सब अम्मा विवाह से पहले की बातें हैं। विवाह के बाद पुरुष पत्नी को अपनी संपत्ति समझने लगता है। पति चाहे जितना पढ़ा लिखा विद्वान हो, पब्लिक प्लेटफॉर्म पर खड़ा होकर स्त्री को समान अधिकार और स्वतंत्रता देने के विषय में चाहे जितनी लंबी लंबी स्पीचें झाड़े, पर घर के अंदर पैर रखते ही पुरुष पुरुष हो जाता है। स्त्री यदि उसकी इच्छाओं को अपनी इच्छा न बना ले, उसके इशारे पर आंख कान बंद करके न चले, तो खैर नहीं। पास पड़ोस के घरों में इन शिक्षित परिवारों में भी जो कुछ होता है वह जानती हो। यह सच जानकर भी तुम क्यों चाहती हो मां कि मैं विवाह कर लूं? फिर तुम मेरे स्वभाव को भी जानती हो। मैं किसी के इशारे पर आंख कान बंद करके नहीं चल सकती। मैं किसी की इच्छा को अपनी इच्छा नहीं बना सकती। और सच बात यह है कि तुम्हें छोड़कर मुझसे कहीं जाया न जाएगा। तुम जिसके साथ मुझे ब्याहोगी वह मुझे अपने साथ जरूर ले जाना चाहेगा, अभी चाहे कुछ भी कहे।
मैंने कहा, यह मैं समझती हूं बेटी, पर सुदर्शन ऐसा नहीं करेगा। वह बहुत ही भला और नेक लड़का है। उसने मुझसे वादा किया है कि वह तुम्हारी इच्छा पर कभी अपनी इच्छाओं को न ला देगा। मंगला कुछ गंभीर होकर बोली, जो तुम चाहो मां, वह करो। मैंने जैसे सदा तुम्हारी बात मानी है, उसी तरह तुम्हारी इस बात को भी मान लूंगी। परंतु मैं खुद तो शादी बिल्कुल नहीं करना चाहती और मंगला चली मेरे लिए एक प्याला चाय तैयार करने। मैं बड़ी देर तक मंगला की बातों पर विचार करती रही और मेरी आंखों के सामने अतीत के न जाने कितने दुख चित्र खींच गए। सोचा, मंगला की इच्छा के विरुद्ध उसका विवाह न करूंगी। कल मैं सुदर्शन से साफ साफ कह दूंगी, वह धनी है, शिक्षित है, सुंदर है, विनयी है। उसके लिए लड़कियों की कमी न रहेगी। बहुत सी लड़कियां मिलेंगी। मेरी मंगला मेरी रहेगी। दूसरे दिन वादे के अनुसार सुदर्शन आया। मैंने उसे प्यार से बैठाया। उसे देखते ही मेरा विवाह न करने का निश्चय कुछ हिल सा गया, परंतु मैं संभली। मैंने कहा, सुदर्शन, जैसा तुम जानते हो, मैं मंगला का विवाह तो करना चाहती हूं, पर मंगला विवाह के लिए तैयार नहीं है। दोस्तों, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग कहानियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए अब आगे सुनते हैं। मुझे छोड़कर जाने की कल्पना से भी वह सिहर उठती है और विवाह के बाद ससुराल उसे जाना ही पड़ेगा। यही कारण है वह विवाह नहीं करना चाहती। सुदर्शन का चेहरा उतर गया। वह बोला, ऐसी बात तो नहीं है कि विवाह के बाद उन्हें आपको छोड़कर जाना ही पड़ेगा। जाना न जाना तो उनकी इच्छा पर रहेगा। और वैसे तो विवाह के बाद भी वह चाहे तो आपके ही पास रह सकती है। मुझे कोई शिकायत न होगी। मैंने पूछा, तुम्हारी मां को बुरा न लगेगा? वह भी रहने देंगी? सुदर्शन बोला, अम्मा मेरे किसी मामले में दखल नहीं देती। मैंने कहा, सुदर्शन, यह सब बात मैं मंगला से कह चुकी हूं। वह कहती है कि ब्याह के पहले लोग दूसरे स्वर से बोलते हैं और विवाह के बाद उनका स्वर बदल जाता है। सुदर्शन कुछ हताश सा होकर बोला, वैसे आप लोग मुझ पर विश्वास ही न करें तो कोई चारा नहीं है, पर मैं कहता हूं कि जो कुछ कहता हूं उस पर अमल करूंगा। आप यदि मेरी परीक्षा लेना चाहें तो मैं बीस साल तक केवल इस आशा पर रह सकता हूं कि मंगला मुझसे विवाह करेगी, परंतु यदि यह विवाह न हुआ तो मैं बहुत दुखी जरूर हो जाऊंगा। दुखी होने पर भी मुझसे कोई अपकार न होगा। मैं रास्ते से अलग हो जाऊंगा और मेरा हृदय मां का जो ठहरा, मैं द्रवित हो उठी। मैंने कहा, अब तुम्हें कुछ और कहने की जरूरत नहीं है। मैं प्रयत्न करूंगी, तुम दुखी न होना और तुम्हें बीस साल तक ठहरने भी न दूंगी। सुदर्शन चला गया। दूसरी सुबह मंगला से चाय पीते पीते मैंने कहा, मंगला बेटी, मैं चाहती हूं कि तुम यह विवाह स्वीकार कर लो। मेरा यह थका तन और थका मन न जाने किस घड़ी बुझ जाए। तुम किसी योग्य साथी के साथ रहोगी तो मैं शांति से मर सकूंगी, नहीं तो मरने के बाद भी शांति न पा सकूंगी। और मंगला, मेरी मंगला ने कहा, जिसमें तुम्हें शांति मिले मां, उसी में मेरा सुख है। तुम जो चाहो करो। फिर इस प्रकार विवाह तय हुआ और हो गया। विवाह के समय मंगला ससुराल से दो चार दिन में ही लौट आई थी और वह दो तीन दिन काम की अधिकता तथा मेहमानों की भीड़ भाड़ में कैसे निकल गए, कुछ जान नहीं पड़े। पर आज तो यह सूना सूना घर काट खाने को मुंह बाएं खड़ा है। हर पेड़, पत्ती और फल जिधर आंख उठाती हूं, हर जगह मंगला ही मंगला। मंगला के अतिरिक्त और कुछ सूझता ही नहीं। सोचती हूं यदि मैं भी चिड़िया होती तो अपनी मंगला की खोज में किसी तरफ उड़ जाती। यह कहानी यहीं खत्म होती है। और हाँ, अगर आप कोई अपने पसंद की कहानी सुनना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं कोशिश करूंगी। और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सुनने के लिए धन्यवाद।